हेलो दोस्तों, इस video में हम histafree syrup ke bare me baat करेंगे, जैसे इस सिरप का यूज कौन-कौन सी प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए किया जाता है और histafree syrup का यूज करने के बाद क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट देखने के लिए मिल सकते हैं। Histafree syrup ke bare me अच्छे से जानने के लिए आप video को लास्ट तक देखें। Histafree syrup को मैनकाइंड फार्मा लिमिटेड कंपनी द्वारा बनाया जाता है। इसे आप अपने नज़दीकी मेडिकल स्टोर से पिचासी रुपये में साठ एम एल की पैकिंग में ख़रीद सकते हैं। अब बात करते हैं histafree syrup में कौन सा कंटेंट पड़ा होता है जिससे मिलाकर इसे बनाया जाता है। इस सिरप में फेक्सोफेनाडिन हाइड्रोक्लोराइड नाम का कंटेंट तीस एम जी में पड़ा होता है, जिससे मिलाकर histafree syrup को बनाया जाता है। अब बात करते हैं histafree syrup का यूज करने से कौन-कौन से फ़ायदे होते हैं। इसका यूज मेन रूप से एलर्जी को दूर करने के लिए किया जाता है, जैसे कि छोटे बच्चों में एलर्जी हो जाती है जिसकी वजह से उन्हें बुखार आ जाता है, पित्ती की प्रॉब्लम हो जाती है, या फिर एलर्जी की वजह से जुकाम, खांसी, नाक से पानी आना, आँखों से बहुत ज़्यादा पानी आना, छींके आना, इन सभी प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए histafree syrup का यूज किया जा सकता है। Histafree syrup का यूज मेन रूप से दवाइयों के साइड इफ़ेक्ट से बचने के लिए भी किया जाता है, जैसे कि बहुत सारी दवाइयों का यूज करने के बाद कुछ बच्चों के शरीर पर लाल लाल से दाने हो जाते हैं, स्किन रैशेज हो जाते हैं, खुजली की प्रॉब्लम हो जाती है। तो ऐसी कंडीशन में डॉक्टरों द्वारा histafree syrup use करने के लिए सलाह दी जाती है। अगर किसी मेडिसिन का रिएक्शन हो गया है तब उसे दूर करने के लिए भी histafree syrup का यूज किया जाता है। अब बात करते हैं histafree syrup का यूज करने से कौन-कौन से साइड इफ़ेक्ट देखने के लिए मिल सकते हैं। अगर इसके साइड इफ़ेक्ट की बात की जाए तो कुछ बच्चों में नॉर्मल से साइड इफ़ेक्ट देखने के लिए मिल सकते हैं, जैसे कि कभी-कभी सर दर्द जैसा महसूस हो सकता है, कभी-कभी चक्कर जैसा आ सकता है, नोजिया वॉमिटिंग भी देखने के लिए मिल सकती है। यह नॉर्मल से साइड इफ़ेक्ट होते हैं जो कि कुछ समय बाद अपने आप ठीक हो जाते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको video पसंद आया होगा। अगर video पसंद आया तो video को लाइक कर लीजिए और Mere channel को भी subscribe कर लीजिए और साइड में लगे नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए ताकि इसी तरह की वीडियोज़ आपको मिलें सबसे पहले देखने के लिए। अगर मेडिसिन से रिलेटिव आपका कोई सवाल है तब आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं।